नमस्कार जी नमस्कार अपने शुब नम बताएं सर धर्म सिंग बहुत-बहुत स्वागत है आपका पताईए क्या समझे है हकीम साब आपकी आवाज सुन रहे हैं बच्चे की वाईप है उसको बच्चा तो हो जाती लेकिन उसमें जी नहीं पड़ता अच्छा ठीक है और एक है जो लड़का है उसको फिसर है लड़कें को क्या है दोबारा बता है दर्म सिंग फिसर फिसर बलड आता है ठीक है जी दोनों के उमर बता है दोनों के उमर एक फ़ाई सब्ता ही थे जी ठीक है अच्छा देखिए पहले बच्ची की बात करते हैं जी जिस बच्ची को अंधर सर्थ धढकर नहीं बनती उसका इलाज पहले बताना जरूरी हो सकता है कॉल कर जाए जी और यही सब जो न जी आप कागज और पैन लेके बैठें नोट करते जाएं जी देखिए एक दवा है जो मैंने जितने लोगों को भी बताया जी उन सब की उमीद पूरी हुई अरे वह और मेरा काम है सच्चा मश्वरा देना फिर रह जाता है आपका और आपके रब का मामला जी जितना आप उससे मदद मढ़ों को इतती मदद करेगा आपका नियत सची होनी चाहिए जी नुस्खा मैं बता रहा हूँ इमानदारी से मेरी जिम्म्यदारी कुछ नी जो भी मैं दिवायां बताता हूँ जिम्म्यदारी से बताएं इमानदारी से बताता हॉई और फाइदा मैं नही बagem मशवरा देता हूं मशवरा कह समाते हैं तो हम आप अपने रब से मांगें अश्ऌन हंदी में मैं कहते हैं रहे सब कहते अस अच貝 नागोरी पिर डंडीं सी होती है इतनी बड़ी बड़ी और नागोरी वाले लेंगे तो बहुत फाइदेमंद नागोर वाला जी पिली-पिली डंडी होती है यह आप तक्रिबन ले लिजे 100 ग्राम अश्वगंदा हिंदी में कहते है अश्वगंदा नागोरी हम लोग अपनी तिप्वी जबान में कहते है यह और कलोंजी कलोंजी और अश्वगंदा नागोरी कलोंजी कितनी लेनी है अश्वगंदा सौ ग्राम लेनी है सबको अलग-अलग पाउडर बनाएं दोनों के अलग-अलग पाउडर बनाएं एक साथ नहीं बन सकता इनका पाउडर और फिर आपसे मिक्स कर दें ठीक है और इसकी दो चुटकी यह चुटकी है जितना भी आता है इसमें दो चुटकी रात को सोते वक्त वो बच्चा और से ले ले और तो तीन महीने खा सकते हैं यह नुक्सार नहीं देता इन सब इम्रास के अलावा बहुत सी बीमारियों को फायदा करता है जो आपकी यूरिनली से मतालिक हो या गर्भाशे से मतालिक हो बीमारियों को दफाय करता है जिनके बच्चों के धरकन नहीं आती सबसे पहले दरसल दिल बनता है आदमी का और उसमें धढकर आ जाने चाहिए ये गरब तो धारन कर लेती है यानि हमल तो रह जाता है लेकिन दिल नहीं बन पादा सबसे पहले बनने वाला पाड जो है वो दिल है और दिल अगर साथ ना दे जान निकल जाती है तो उस वक जब बच् मश्वरा आप हमसे जरूर ले ले हमारे वेब साइट से ले ले हमारे डॉक्टर से ले ले हमारे पार लीडी डॉक्टर भी ऑनलाइन रहती है दिन में तो रहती है रात में भी हमारी मदद आपको पहुंच सकती है चोबिस कंटे डॉक्टर से रहते हैं हमारे लाई पर तो पिर आप लगातार खाती रहे अगर आपका हमल रह जाया दिल बन जाया तो आप अपने शोहर को बंद करा दे आप खाते रहे अच्छा ठीक है और ऐसे वो लोग जिनको उलाद नहीं होती है जी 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 वो भी बहुत जादा है और अल्ला का बड़ा करभ है मैंने जिसको भी नुसका बताया अल्ला ने उसको काम्याब किया आप भी कोशिश करें यकीन करें और अपने रब से मदद मांगें मैंने आपको नुसका बताया अब आपकी और आपके रब की का मामला है आपको फाइदा हो नहो मेरी कोई जिम्मेदारी नहीं जी अश्व गंदा नागौरी 100 ग्राम लेनी है और कलॉंजी 100 ग्राम लेनी है दोनों का पाउडर बनाना है अलग अलग और फिर दोनों को मिलाना है और अपने बेटे और अपने पुत्र और अपनी पुत्र वद्रू याने अपनी बहु को और अपने बेटे को दोनों को रात को सोने से पहले दो दो चुट और पुत्रवदु बहु को कहें वो इसको लेती रहें जिस शख्स को भी फिशर है तो वो सबर करें और कोई भी सखील गिजा यानि जो मुश्किल से हजब होती है वो लिखाए और एक नुस्का बना ले वो नुस्का बहुत आसान है देखिए पपीते का पत्ता और पपीते का पत्ता सौफ और आपका धनिया और कल्मी शोरा जी पपीते का पत्ता सौफ धनिया और कल्मी शोरा जी सब को पचास पचास ग्राम लेके और पाउडर बना लें इसको पाउडर बना के एक किराम सुबा एक किराम शाम तकरीबर एक कैपसूल बड़ा खालिया करें कड़वा लगे तो कैपसूल में भलना कैपसूल भी मिलते हैं मार्केट में और यह इस्तमाल करना शुरू करें पहले एक खाया करें, फिर कम फायदा हो तो दो टाइम कर दें, कोई भी सखील की जानक है, और इससे इनके बच्चे को फायदा होना मुम्किन है, जैसे के पी नाम से जो कैपसिल थी हमारी पी केर, तो क्या इसके लिए भी कोई खास दवाई बनाई हुई है, कोई कैपसिल बन एसीडिटी, काब्स, लीवर प्राबलम या दवाओं के लुक्सानाथ, किड्नी प्राबलम या किसी की किड्नी की गंदगी बढ़ जाती है, तो इन सब के लिए बहुत अच्छी दवा है, आप ले सकते हैं, पहले ये दवा लेके देखें, युनुस साहब हमारे साथ नाइ आप फरमाएं प्लीज, असलाम अलेकुम, वालेकुमस्सलाम, मेरे हरकें साहब हमारे घुट्या में बहुत दज होता है, कहा बात गुटने में, घुटने में दज होता है, अमर फरमाएए, अब बात है, डंस ने जब एक्स्रे वियरा किया, तो उन्हेंने बताया कि ये बा दो-तीन महिना किया कोई फाइदा नहीं आए है रवादियत हैं वह उसी तरह से नीव बांच के अपना चलते हैं और मजबूरी में नमाज पढ़ते हैं जैसे मचियर में तो नहीं उसे लिल होके पढ़न रहते हैं अचा आपकी उम्र कितनी है और इसके अलावा कौन सी बीमा क या ब्लेड पेशर ने ब्लेड पेशर लावादा नहीं यूरिक आसिट बड़े जासा है ठीक है जी हाँ यूनिस साहब आपको खुब उम्र दरास करें सिहत के साथ और दुनिया और आखरत में काम्याब करें हम सब को और दुखिए आपके ये बीमारी इंशाला जितनी की उम्र है तक्रीबर इतना फाइदा आपको मुम्किन है अच्छा सेवंटी पर्जेंट इनको फाइदा मुम्किन है जी और कमो बिश जी और इसके लिए आप अगर बाकाइदा अपनी रिपोर्ट शेयर करने तो बहुत अच्छा है नहीं कर सकते तो कहीं हमारा जो हमारे दवाखाने है जी देहरबल नाम से जहां जहां हैं वहां आप कांटेक्ट कर सकते वो भी नहीं कर सकते तो मैं घरेल नहीं उसका बताता हूं जी वो इस्तेमाल करें खुब लल्ला से मदद मागें और मुझे अमीद है कि आप को फाइदा मुम्किन है सुरंजान शीरी पाउडर बनाए बिलकुल पिसी मतला ये आप उसे खरी दिये और घर में लाके पाउडर बनाएए और इसको दो चुटकी दीए ये चुटकी है हमारी ऐसी दो चुटकी जितना भी इसमें आए आप सुबा और शाम खाने के बाद पानी के साथ आप लें खुब लल्ला से माँ मेरे लिए भी दूआ करें कि मैं अल्ला मुझे भी कामियाब करें कि मैं लोगों के खिदमत करता रहूं जब तक जिंदगी रहा और आपका ठीक होना मुम्किन है सुरंजान शीरी अजगर नागोरी जी अलसी और कलोंजी और कलोंजी ये चार चीज़ें लेनी हैं इनका पाउडर एक साथ बनाने है या अलग अलग करके बनाने हैं अलग भी बना सकते हैं अब एक साथ भी बना सकते हैं मिदार एक सी होगी सबकी हैं दर से इसमें दो जी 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 अलसी उकलोंजी ऑईली हैं जी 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 ज की दवाई है अभी तक आप दर्द की दवाई खा रहे हैं जी जुरूत पढ़ने पर वो भी खा सकते हैं ये छह साथ आठ दिन बाद आपको हलका सा फाइदा शुरू करेगी मुम्किन है थोड़ा सा दर्द तो चार दिन के लिए बढ़ जाए जी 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 या घुटने का दर् रवया है कि वो दर्द को वहाँ से निकालने के लिए अपनी जगा से धका देती है किसी की पिंडली को आ जाता है किसी की पैर में किसी कमर तक आ जाता है और अगर ये तगयूर होने लगा चेंज होने लगा तो समझ लिए दवा काम कर रही है कुछ लोगों को दर्द जाता है बाकि 98% लोगों को कम ही होता चला जाता है जी और आपकी किसमत कितना अच्छा फाइदा हो इतना आप एतियात करेंगे दवा को मुतवातिर लेंगे जी उतना फाइदा आसानी से मुम्किन है विरेंदर जी नमस्कार अलो सर्व नमस्ते जी नमस्ते आपका समस्ते हैं शरीरों कुझली होती है खुझली होती है शरीर में पंगल इंफेक्शन बताया जा रहा है अच्छा आपकी उम्र कितनी है 28 अगर चैनल देख रहे थे तो अभी मैं इसके बारे में बताया था और फिर बतायाता हूं एक तो आपका इलाका मैं जब मैं आगरा में रहता था तो बड़ा खतरनाक था वो इलाका उसी तरफ है न मुरहना मध्य प्रदेश में है भी नुरहना इस तरफ उतर प्रदेश म अच्छा तो अभी आपके बारे में बात चलेजी के जिन लोगों को फंगर इंफेक्शन हो ऐलर्जी हो इसकिन ऐलर्जी खुझली हो और बहुत सारे इसकिन के इमरास के लिए अलसी आप लीजे दो डाइसो ग्राम खरीद लिए सस्ती चीज़ है विस तीस रुपए की आज पड़ा जिए जी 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 हलका सा भूणिये और उसको पिर पौडर बना लीजा आजकल तो हर घर में ग्राइंडर है जी बार इक पौडर बना लेते हैं उसे रखी आप एक डिबे में करके बंद करके और सुबा आपनी हार मूँ भी ले सकतें ख़ाने के बाद ले सकतें एक चम्मच भरके निकालें तगरीबन चार पाश गिराम छे गिराम इसमें एक चुटकी सोडा खाने का डालें और यह आप खालें बुरा नहीं लगता जायकेदार लगता है जिनको शक्कर नहीं है शुगर भी मिला सकते हैं इसमें और पानी पी लें थंडा या गरम जैसा भी आ करें दिन बहुत ज़्यादा है तो दो खुराक लें दिन में और कम है तो यह खुराक में ही आपको फाइदा दे सकता है यह बड़ा मुझरब है आप इस्तमाल करें किसी के काले काले निशान हो जाते हैं किसी के काले दाग हो जाते हैं किसी के पैरों में काले काले दाने होक मैंने अपनी तजबे में देखा कि हर तरह का बेशतर मर्दों में इस नुसके ने लोगों को फाइदा पहुचा है अब भी कोशिश करिए बहुत मुझरब नुसका है आपके आप अपने रब से खुब मदद भी मागए अपनी वालदा जिंदा है तो उनसे दूआ करवाईए वालिद है तो जो भी बुज़र्ग है उनको खुश करिए अगर नाराज है तो उनको राजी करिए इंशालला आपका मज़ ठीक होने लाएट सुलिमान साथ नमस्का रादा बहुत-बहुत स्वागत है आपका आप मेरे हम नाम है माशालला जी असलाम अलेकूम है भाद है आपसे बात हो रही है आग जी फरमाएं से क्या प्राब्लम है कीमट दर्थ में काफी अरसे से परिशाणी थी मैं बात की थी आपके दर्थ तो काफी आराम है भी साथ से पैंसे परशाट आराम भी तो अबी तो मैंने दो मैने दवएन मुझे 50% की आराम है तो ओछे क्या मामूल है और बहुत सारी चीजों से नों ने रोका था तो क्या वो मैं शुरू कर सकता हूं दुबारा से मतलब क्या-क्या चीजों से रोका था जिनको आपने छोड़ा जी मैनद करने से रोका था और बैठे रहने से एक ही जगह पर, बहुत सारी चीज़़ों से ऐसे है, आपकी उमर कितनी है, ये मेरी उमर 36 साल है, ठीक है, जी, बहुत कम उमर में, बहुत कम उमर भी नहीं है, उमर एक हिस्सा तो हम जी चुके होते हैं, जब 35 साल के, 36 साल के होते हैं, क्योंकि उम्र का एवरेज हमारा बहुत कम हो गया, 60 से 65 है, एवरेज उम्र हमारे इंदुस्तान की, तो आदी जिन्दगी हम जी चुके होते हैं, बरहाल आपको हमेशा सेहत मन रखे, और आपको माशाला फाइदा हो रहा है, 30-35 परसेंट हर मही महीने हो रहा है, तो दो महीने में आपको 70% अल्ला ने फाइदा दिया, और कुछ दिन और रुख जाएए मशाकत, मतलब वजन मत उठाइए, और अभी आपको अल्ला तेही से फाइदा दे रहा है, शायद एक माह और लगे, या कमो बेश, उसमें आपका ठीक होना मुम्कि है, अभी थोड़ी एतियात करने तो बेतर है, हफ़से मात अकद, मतलब हिफाज़ती तोर पर आप इसको करें तो बहुत अच्छा है, वरना आपको अल्ला मदद कर रहा है, बहुत तेही से फाइदा हो रहा है, महीना या कम ज़्यादा आप दवा खाएंगे, ठीक हो जाए पिर आप पहले जैसा काम कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा बज़न नहीं उठाना कुछ दिन तक, और अक्सर हम बज़न उठाने में या कोई बच्चे लोग होते हैं, एक्सरसाइज करने के लिए, अपने इस्ताज से ज़्यादा बज़न उठा ज़ते हैं, अपने बज़ु बेएज हुनुझ नहीं होते हैं, पूछ भाएज होते हैं, इस उगना सिने ज़ना भाटरोण हुते हैं, अपने हैं, और ह हैं, इस हैं इस अे ज़ता हैं, बहुत रहना Amproduct Maar 5000 यदिनने में प्रेण से के लिते हैं, तु हैं भाटरोण हैं ये झाराफना की बचल बच्नि 들어오र्